हेलो एवरीबरी वेलकम तो मैं चानल स्वीटी पिंकी तो आ गही हो मैं एक और व्लोग लेकर ये व्लोग बहुत ही मज़िदार है चोटा सा है इसलिए क्योंकि ये गनेश चातूर्ती का एक दिन पहला वला व्लोग है तो आज बज रहे है रात के बारा आप लोको शैद पता के लिए तो आज मैं सजाने वाली हूँ गनेश जी के सिंहासन को तो आप लोगो तो पता ही है मुझे इतना पसंद है सजाना I love decoration कोई भी फेस्टिवेल हो गाइस चाहे बद्दी हो चाहे अनवर्सरी हो चाहे पूजा हो फेस्टिवल हो तो मुझे सजाना ठाकूर को बहुत पसंदे करना तो आगई हूं मैं फिर से अब सजाने में ना शुरू किया पहले तो मुझे संज मेंना याद quand on तो सबसे पहले आइडिया तो यह है कि पहले तो मुझे flowers लगाना ही है तो fool तो मुझे first लगाना है अब इसके बाद में क्या करूँगी पता नहीं मेरा mind काम तो नहीं कर रहा है फिलाल पाँच strings है fool का तो बस वही लगाने वाले हो तो अभी आप देखते रहों कि मैं यह flowers कैसे लगाती हूँ और इसका कैसा लुक आता है पीछे मैं देख सकरे हो मेरा पूजा घर है छोटे से शायद आपको बहुत छोटा लगे बट मेरे लिए मंदिर के ही समान है तो मैंने पूजा घर भी सजाया हूँ है लाइटिंग लगाया है आप देख सकते हो तो बस देखते रहों गाइस बोर मत होना और स्किप मत करना तो जल्दी जल्दी देखे मैं सारा फ्रावर लगा रहे हूँ खोदी सेले टिर्ले गाष खे रहे हो नहीं सहई लगा रहे है आप मैं इसा लग रहा है आ अपने बच के लिए और वसके बढ़ के लिए अपने बर्ड़ी के लिए भर्ड़ी के लिए मुझे वैसे वाइसा वी दू आ आज उन का जनम दिन होने वाला है और हम उसी की तियारी कर रहे हैं तो एक तो के बाद देखते हैं इसका लोक कैसे आता है चलो देखते हैं तो यह देखे इसका लोक ऐसा आ रहा है बल्कुल festive यह वहां आ रहा है तो अब क्या करें अब तो लग रहा है कि थोड़ा सा कुछ इतना में तो काफी है नहीं तो कुछ और भी करना पड़ेगा तो यह प्लास्टिक ना गईस मेरे मेरा कुछ डेकोरेशन स्टॉक में था काफी चारा तो मैंने निकाला वह सब की देखूं इसमें से कुछ नया मिल जाए में को डेकोरेट करने के लिए तो ढूंते ही ढूंते ह जाए में खुछ भी हो गई हूं तो कौन सा कर लगा हूं और इंज के सथ क्या जाता है खूज रही हूं मैं समझ में नहीं क्या लगा लेकिन मुझे बड़ी सिर्ण तरीके का कुछ करना था जादा चिक मिशिक नहीं करना था तो हां यह पिंक अच्छा लग रहा है यलो के तो यह पिंक मैंने लगा दिया है और चलो आप देखते जाए अब मैं कुछ बोलूं कि नहीं बस आप देखते जाओ मैं क्या कर रहे हूं जाओ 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 जैदेव जैदेव र jurisdैश्री गढराज वित्या सुखदाता रन्या दुमा लोगार शनके नामन नमता सै देव जैदेव माम पकान से कोई शरणागत आवे शंदन संपन सभय वर पूरा मावे पालएक से कि म्घाना राजों को अतिभावे तो बैक्ग्राउंट आम ने बहुत सुंदर से सज्जा ही लिया है फ्रेंड्स लेकिन अब बारी है उनके सिंगहासन की जहां आम उनको विराजवन करेंगे तो यह तो पीड़ा है मेरे पास लेकिन इसको सजाएंगे कैसे तो देखे मेरे पास यह एक लौता गोल्डन पेपर है अब इतने रात को मैं मुझे पेपर मिल नहीं रहा था और मैं लाना भी बूल गई थी जिसके लिए गनपती वपास मैंने माफी भी मांग लिया है तो यह पेपर से मैं यहीं सजा रहे हूँ अब देखो यह गोल्डन पेपर से मैं रैप करोंगी क्योंकि थोड़ा तो स्टाइलिश बनता है ना उनको थोड़ा सा तो हमें अच्छा कुछ लुक्स देना है तो गोल्डन एंड रेड मुझे सबसे बेस लगता है पूजे पूजा व को बैठाने के समय तो बहुत ध्यान से मैं लगा रहे हूँ तो आप भी बताइए का जरूर कमेंट में की आप लोगो कैसा लगता है जब आप लोग अपना घर सा जाते हैं ना स्पेशली पूजा के लिए तो आपका मन श्रद्धा ध्यान पूरे उस चीज़ पे उस पूज में फोकस्ट रहता है तो आप लोगों कैसा फिल होता है मेरी को लोगोहन में बहुत सांधी आ रहा था और बहुत अच्छा लगता है एसा लगता कि में सीवा में तो मैं बहुत एमोशनल भी हो जाते हूँ बहुत जादा जहां यह सब मैटर आता है तो एनिवेस छोड़िए आप पहले बताओ कि दिखी यह रेडी हो चुका है तो मेरे यह शॉटकर्ट कैसा लगा आपके भी घर में अगर कुछ वैसा नहीं हो आरेजमिन तो यह रेडी हो चुका है और यह दिखिए हमने बठा दिया है गनपती पपा मोर कर दिया है तो इनको मैंने वेराजमन कर दिया है जब पूरा से मैंने को सजा दिया ना तो यह इतने अच्छे लग रहा थी इनकी चेहरे पे इतना गलू था ऐसा लग रहा था कि भनी वन्ना गनपती जी मुझे देखकर स्माइल कर रहे है और वह बहुत है कि उनकी प्लेस वैसे भी हम भी जब किसी के घर जाते हैं तो हमारा प्लेस हमारा रिस्पेक्ट हमेशा हमें मिले तो यह बार बार मेरा हाथ जो सामने आ रहा है इसके लिए आम वेरी स्टॉरी क्योंकि वह एड़ी को थोड़ा में अड़ी कर रही थी क्योंकि मेरे पास पूजिशन ठीक नह मुझे पूजिशन नहीं मिल रहा था क्योंकि मैं फोन को एक जगा रखके ना मैं शूट कर रही थी कोई शूट नहीं करने वाला था तो इससे थोड़ा दिक्कत हो रहा था तो अपने बताओ कि कैसा लग रहा है है ना अच्छा लग रहा है ना गनवरती जी तो मुझे ऐस कि मैं और क्या सजाओं तो अब इसमें मैंने यह जो लीफ वला चीज है डिगोरिशन स्टीमर इसको भी मैंने साइड से लगा दिया था कि बॉर्डरिंग अच्छा आए टेबल का क्योंकि यह रापिंग पेपर तो एक ही मैंने लगा था तो मैंने सोचा कि चलो थोड़ा च और कुछ अच्छा लगा दे तो इस बर मैंने ग्रीन लगा दिया मैं जैसे कि मैंने आपको बोला कि पूजा के लिए मुझे रेड गोल्डिन और ग्रीन बसंद है तो यह रहा यह मैं साइड से मतलब इतना दिफिकल्ट हो रहा था दोनों तरफ से उसको बांद के मतलब जो पीड़ा है उसके पैर पे बांद के मैंने इसको ऐसे डेकुरेट किया देखी कितना सुन्दर लग रहा है अभी है मेरा मन नहीं पलाथा तो मैं सोच रहे हूं अब इसमें तो इसमें से इसमें भाईवर्डीन को मैं कहा लगा हूँ और मैं इनके माला में लगां या सर पे लगा रहा था इसलिए मैंने दूखा लगा दिया目前 बहुत सुन्दर में पूच रही हूं और मुझे पता हैğin बहुत सुन्दर लग सब्सक्रा कर दो आपको दिखाते हैं कि कैसा लग रहा है की कि कैसा दिख रहा है मेरा गन पती भपा अच्छा लग रहा है जैदेव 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 जैदेव